नमस्कार, Aaj Ki Baat में आपका स्वागत है। सबसे पहले आप सबको ईद मुबारक। आज देश में कई इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हुए। बिलियनियर एलन मस्क ने बयान दिया अमेरिका में, लेकिन ईवीएम एक बार फिर राजनीति का मुद्दा बनी हमारे मुल्क में। राहुल गांधी को मौका मिला तो उन्होंने ईवीएम को ब्लैक बॉक्स बता दिया। अखिलेश यादव चुनाव को फिर से पुराने युग में ले जाना चाहते हैं, उन्होंने बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग कर दी। महाराष्ट्र में मुंबई की नॉर्थ वेस्ट सीट के नतीजे पर भी सियासी घमासान शुरू हुआ, ईवीएम पर सवाल उठे। बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार और गवर्नर के बीच टकराव आज और तेज हो गया। राज्यपाल ने गवर्नर हाउस में तैनात बंगाल पुलिस के जवानों और अफसरों को बाहर निकाल दिया। लेकिन आज सबसे ज्यादा परेशान करने वाली खबर आई दार्जिलिंग से। यहां एक बड़ा ट्रेन हादसा हुआ। इस एक्सीडेंट में 9 लोगों की मौत हो गई है, 50 से ज्यादा लोग घायल हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट हो चुका है और राजनीति शुरू हो चुकी है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव एक्सीडेंट साइट पर पहुंच गए हैं, लेकिन ममता बनर्जी ने केंद्र सरकार पर रेलवे की सुरक्षा की अनदेखी का इल्जाम लगाया। ममता ने कहा कि मोदी सरकार सिर्फ वादों और विज्ञापन पर चल रही है। ट्रेन के सिर्फ किराए बढ़ाए गए, नई नई ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई, लेकिन पैसेंजर्स की सिक्योरिटी, सेफ्टी और सुविधाओं पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने भी मोदी सरकार को घेरा, लेकिन सवाल है कि एक्सीडेंट के मामले में सियासी बयानबाजी कितनी जायज है, कितनी खतरनाक है। विरोधी दलों के आरोपों पर रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने क्या कहा? रेल हादसा आखिर क्यों हुआ, किसकी गलती थी? क्या ये ड्राइवर की लापरवाही थी, ह्यूमन एरर था, या फिर सिस्टम में कुछ गड़बड़ थी, टेक्निकल ग्लिच था? सवाल यह भी है कि इस तरह के एक्सीडेंट्स कैसे रोके जा सकते हैं, रेलवे यात्रा को और सुरक्षित कैसे बनाया जा सकता है। इन सब सवालों पर चर्चा करेंगे Aaj Ki Baat में। लेकिन सबसे पहले आपको ये बता देता हूं कि दार्जिलिंग में आज एक्सीडेंट कैसे हुआ, फिलहाल वहां क्या हालात हैं। असल में अगरतला से सियालदह जा रही कंचनजंगा एक्सप्रेस जब आज सुबह न्यू जलपाईगुड़ी से आगे एक हॉल्ट पर रुकी हुई थी, उसी वक्त पीछे से आ रही एक गुड्स ट्रेन ने पैसेंजर ट्रेन को टक्कर मार दी। यह हादसा रानीनगर और चातेरहाट स्टेशन के बीच सुबह 9 बजे के आसपास हुआ।
न्यू जलपाईगुड़ी स्टेशन से यह इलाका करीब 10 किलोमीटर दूर है। मालगाड़ी की टक्कर से कंचनजंगा एक्सप्रेस के पीछे के तीन डिब्बे पूरी तरह टूट फूट गए। एक कोच अगले कोच पर चढ़ गया, आधे से ज्यादा उठकर हवा में लटक गया। पैसेंजर ट्रेन का गार्ड वैगन बुरी तरह से बर्बाद हो गया, इसके परखच्चे उड़ गए। इस वैगन में मौजूद गार्ड की मौके पर ही मौत हो गई। इसके अलावा गुड्स ट्रेन की जो ड्राइवर है उसकी भी मौत हो गई। इस एक्सीडेंट में 9 लोगों की जान चली गई और 50 से ज्यादा लोग घायल हुए। एक्सीडेंट में घायल लोगों को सिलीगुड़ी के north Bengal medical college hospital में भर्ती कराया गया है। इस हादसे की खबर मिलते ही न्यू जलपाईगुड़ी से रिलीफ एंड रेस्क्यू टीम घटनास्थल पर पहुंच गई। न्यू जलपाईगुड़ी और कटिहार से रेलवे के बड़े अफसर भी तुरंत मौके पर पहुंच गए। जिस जगह हादसा हुआ वो नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे जोन में आता है। रेलवे के जनरल मैनेजर चेतन श्रीवास्तव भी मौके पर पहुंच गए। स्टेट डिजास्टर रिलीफ फोर्स और नेशनल डिजास्टर रिलीफ फोर्स की एक एक टीम भी रेस्क्यू ऑपरेशन में लग गई। लोकल लोगों ने भी घायलों को हॉस्पिटल पहुंचाने में काफी मदद की। एनजीओ ने घटनास्थल पर पहुंचकर पानी, दवाओं और खाने पीने के सामान का इंतजाम किया। इस एक्सीडेंट के बाद इस रूट को बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से 19 अन्य ट्रेन को कैंसिल करना पड़ा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हादसे पर अफसोस जताया। जिन लोगों की मौत हुई उनके परिवार वालों को दो-दो लाख रुपए और घायलों को पचास-पचास हजार रुपए के मुआवजे का ऐलान किया। हादसे के कारणों का पता लगाने के लिए जांच के आदेश दिए। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन ने कहा कि शुरुआती जांच में पता चला कि ये एक्सीडेंट गुड्स ट्रेन के ड्राइवर की लापरवाही के कारण हुआ। मालगाड़ी के ड्राइवर ने सिग्नल की अनदेखी की, रेल सिग्नल को जंप किया, इसीलिए मालगाड़ी पटरी पर खड़ी पैसेंजर ट्रेन से टकरा गई।
कंचनजंगा ट्रेन जो कि अगरतला से सियालदह जा रही थी, उसका एक्सीडेंट हुआ है रियर एंड से। एक गुड्स ट्रेन ने पीछे से सिग्नल को डिसरिगार्ड करके आके उसको हिट किया है। उसकी वजह से जो सबसे पीछे का गार्ड का डिब्बा था वो बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है और आगे दो पार्सल वैन लगे हुए थे जिनकी वजह से ज़्यादा क्षति और पैसेंजर्स को नहीं हुई और उसके आगे जो जनरल कंपार्टमेंट थे वो भी थोड़े से क्षतिग्रस्त हुए हैं। तो रेस्क्यू ऑपरेशंस कंप्लीट हो गए हैं। हमारा एरिया ऑफिसर जो जलपाईगुड़ी में, न्यू जलपाईगुड़ी में है, वो और उसकी टीम तुरंत वहाँ पहुँच गए थे। ये करीब 10 किलोमीटर है एनजेपी से घटनास्थल। तो रेलवे के एडीआरएम और एरिया ऑफिसर अपनी टीम्स के साथ वहाँ तुरंत पहुँच गए। जो लोकल लोग हैं वो तो सबसे पहले आ ही जाते हैं, वो भी आ गए थे। स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के एडमिनिस्ट्रेशन भी आ गया और एनडीआरएफ, आर्मी, एवरीबडी, सब कोई वहाँ पर पहुँच गए हैं घटनास्थल पर रेस्क्यू के लिए। तो सारा रेस्क्यू कंप्लीट हो गया है। लोगों को जो वहाँ का नज़दीकी अस्पताल है, मेडिकल कॉलेज है, नॉर्थ बंगाल मेडिकल कॉलेज, वहाँ पर पहुँचा दिया गया है। सारी एम्बुलेंसेज आ गई थी, उसकी मदद से लगभग 50 लोग इंजर्ड हैं जो कि अभी हॉस्पिटल में हैं।
दुर्घटना की खबर मिलने के बाद रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव तुरंत न्यू जलपाईगुड़ी के लिए रवाना हो गए। उन्होंने हादसे में मारे गए लोगों के परिजनों को 10-10 लाख रुपए, गंभीर रूप से जख्मी लोगों को ढाई लाख और मामूली तौर पर घायलों को पचास हजार रुपए की सहायता देने का ऐलान भी किया। राहत का ऐलान करने के बाद अश्विनी वैष्णव दिल्ली से बागडोगरा पहुंचे और वहां से मोटर बाइक से घटनास्थल तक पहुंचे। रेस्क्यू मिशन का जायजा लिया और रेलवे ट्रैक रिस्टोर करने के काम का निरीक्षण भी किया। घटनास्थल से अश्विनी वैष्णव सिलीगुड़ी पहुंचे। उन्होंने नॉर्थ बंगाल मेडिकल हॉस्पिटल में भर्ती घायलों से मुलाकात की, उनका हालचाल लिया। रेलवे ट्रैक को रिस्टोर करने के बाद हादसे के शिकार तीन डिब्बों को छोड़कर बाकी कंचनजंगा एक्सप्रेस को सियालदह के लिए रवाना कर दिया गया। वैसे तो इस रेल एक्सीडेंट के पीछे मालगाड़ी के ड्राइवर की लापरवाही को वजह बताया जा रहा है। रेल मंत्रालय ने एक्सीडेंट की जांच के लिए एक टीम भी बना दी है, लेकिन इस मामले में अब सियासत शुरू हो गई है। कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने इस दुर्घटना के लिए सीधे-सीधे रेल मंत्री को जिम्मेदार ठहराया। राहुल गांधी ने ट्वीट किया, पिछले 10 साल में मोदी सरकार ने रेलवे की अनदेखी की है। राहुल ने कहा कि पैसेंजर्स की सेफ्टी के लिए कुछ नहीं किया गया और यह हादसा सरकार के मिसमैनेजमेंट के कारण हुआ। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, मोदी सरकार ने रेलवे को सिर्फ फोटो खिंचवाने और प्रचार का माध्यम बना लिया है। अब पार्लियामेंट के अगले सेशन में कांग्रेस इस मुद्दे पर सरकार को घेरेगी। हादसे की खबर मिलने के बाद ममता बनर्जी भी सिलीगुड़ी पहुंची। उन्होंने घायलों से मुलाकात की, उनको मदद का भरोसा दिया। ममता बनर्जी ने भी इस एक्सीडेंट को लेकर नरेंद्र मोदी की सरकार को घेरा। ममता ने कहा कि वो रेल मंत्री रह चुकी हैं, इसलिए उनको अच्छे से पता है कि रेलवे को कैसे चलाया जाता है। ममता ने इल्जाम लगाया कि रेल मंत्री ने रेलवे को अपने प्रचार का माध्यम बना लिया है। बस चार छह वंदे भारत चलाकर बीजेपी वाहवाही लूटने में लगी है। ममता ने कहा कि बीजेपी को चुनाव से ही फुर्सत नहीं, इसी वजह से रेलवे अनदेखी की शिकार है और बार-बार रेल एक्सीडेंट हो रहे हैं।
एक्सीडेंट एक्सीडेंट होता है, लेकिन बात यह है कि हमने जब रेल मिनिस्टर थे तब मैंने दो तीन इंसिडेंट देखा। उसका पहले नीतीश जी का टाइम में भी गायसाल इंसिडेंट मैंने देखा, जो ये इंसिडेंट का थोड़ा ही नजदीक है। तो मैंने खुद जाके मुंबई में कोंकण रेलवे का पास जाके हम एंटी कॉल्यूशन डिवाइस उसको तैयार किया, उसको चालू किया। इसका बाद एंटी कॉल्यूशन जो होता है, जो कॉल्यूशन होता है, उसको हम रोक दिया था। लेकिन अभी रेलवे में क्या हो रहा है मेरे को पता तो नहीं है, लेकिन लोगों को अभी रेल छोड़ के बाइक लेने पड़ता है, साइकिल लेने पड़ता है। कभी कभी किसको मालूम ही नहीं होता कैसे घर जाएगा। कोई इंफॉर्मेशन छोड़ के गाड़ी छूट देता है, छूट जाता है, गाड़ी बंद कर देता है, बहुत सारे दिक्कत होता है। रेलवे डिपार्टमेंट का बजट उठा दिया। रेलवे डिपार्टमेंट पहले जो इम्पोर्टेंस उसको मिलता था अभी नहीं है। रेलवे एम्प्लॉयज को भी कॉन्फिडेंस में नहीं लेके जाता है। Only they are showing Vande Bharat का नाम पे इतना इतना पब्लिसिटी हुआ है। चुनाव का टाइम में बता गया चार वंदे भारत, इसमें नहीं चलता। अभी तो पैसेंजर को इम्यूनिटी भी बंद हो गया, कुछ नहीं हुआ है। Total rail department is facing the negligence.
हालाँकि रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने कहा यह वक्त सियासत का नहीं, उनकी पहली प्राथमिकता लोगों को राहत पहुँचाने की है और रेलवे लाइन चालू कराने की है।
ये पॉलिटिक्स का समय नहीं है, अभी सारा फोकस होना चाहिए रेस्क्यू और रेस्टोरेशन पे। पैसेंजर सेफ्टी के लिए बहुत बड़ा फोकस है, कंप्लीट फोकस है, जैसा आपने, आप स्वयं जानते भी हैं। मैं इसके बारे में बाद में डिटेल में चर्चा करूँगा। अभी मैं जरा पहले रेस्क्यू और रेस्टोरेशन ऑपरेशन का पूरा जायजा ले लूँ और उसके बाद में पेशेंट से मिलने जाऊँ।
रेल एक्सीडेंट दुखद है। जिन लोगों की जान गई, जो घायल हुए, उनके परिवारों के साथ सबको सहानुभूति होनी चाहिए। लेकिन इसके बजाय इस मुद्दे पर राजनीतिक बयानबाजी की जाए, ये ठीक नहीं है। पिछले 10 साल में रेलवे का जबरदस्त विकास हुआ है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। मॉडर्न ट्रेन चल रही हैं, ट्रेनों की लेट लतीफ़ी कम हुई है, हाई स्पीड ट्रेन चल रही हैं, वक्त पर चल रही हैं, रेलवे स्टेशंस का ज़बरदस्त सुधार हुआ है, नई रेलवे लाइंस डाली गई हैं, बड़ी स्पीड से डाली गई हैं, अनमैन्ड रेलवे क्रॉसिंग्स करीब करीब ख़त्म हो गए हैं, एंटी कोलिजन डिवाइसेस लगाई गई हैं। इसके बाद भी ह्यूमन एरर की संभावना हमेशा बनी रहती है। इंसान कोई गलती कर दे उसे कोई नहीं रोक सकता। दार्जिलिंग में जो हादसा हुआ वो गुड्स ट्रेन के लोको पायलट की लापरवाही के कारण हुआ। हादसे की जानकारी मिलने के बाद रेस्क्यू का काम बिना देरी के शुरू हो गया। बड़े-बड़े अफसर और रेलवे मिनिस्टर खुद मौके पर पहुँच गए। मैं रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव की तारीफ करूँगा कि जब भी कोई हादसा होता है तो वो तुरंत मौके पर पहुँचते हैं।
वो इस बात की परवाह नहीं करते कि वहाँ नाराज लोगों की भीड़ होगी, लोग इमोशनल होंगे, उन्हें चार बातें सुननी पड़ेंगी। जब उड़ीसा में रेल हादसा हुआ था तो अश्विनी वैष्णव तीन दिन तक टेंट लगाकर मौके पर जमे रहे थे। ट्रैक को क्लियर कराने के बाद ही वापस लौटे। आज भी हादसे के बाद बिना देर किए मौके पर पहुँचे, कोई राजनीतिक बात नहीं की, लेकिन ममता बनर्जी ने सियासत शुरू कर दी। मुझे लगता है ये अच्छी परंपरा नहीं है। हालाँकि ममता के इस रुख पर हैरानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बंगाल में तृणमूल कांग्रेस और बीजेपी आमने सामने है, टकराव की स्थिति में। चुनाव के वक्त दोनों पार्टियों के बीच जो तल्खी दिखाई दे रही है वो चुनाव के बाद दिन ब दिन और तीखी होती जा रही है। पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हुई हिंसा अब तृणमूल कांग्रेस और राज्य के गवर्नर सीवी आनंद बोस के बीच टकराव का नया इशू बन गया है। गवर्नर ने बंगाल पुलिस के अफसरों और जवानों को राजभवन छोड़ने के आदेश दे दिए हैं। क्योंकि गवर्नर हाउस के बाहर तैनात पुलिस अफसरों ने हिंसा पीड़ितों को राजभवन में घुसने से रोक दिया था। हालाँकि गवर्नर उन्हें अपॉइंटमेंट दे चुके थे। बीजेपी के नेता शुभेंदु अधिकारी हिंसा पीड़ितों को लेकर राजभवन पहुँचे थे, लेकिन पुलिस ने किसी को अंदर नहीं जाने दिया था। इसके बाद गवर्नर ने ममता बनर्जी को चिट्ठी लिखकर पूछा कि किसके आदेश पर हिंसा पीड़ितों को राजभवन में घुसने से रोका गया। इसके बाद गवर्नर सीवी आनंद बोस ने बंगाल पुलिस के अफसरों को राजभवन छोड़ने का आदेश दे दिया। दूसरी तरफ आज चुनाव के बाद हुई हिंसा की जाँच के लिए बीजेपी ने एक फैक्ट फाइंडिंग टीम भेजी है जो कूच बिहार पहुँची। बीजेपी की इस टीम में पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद, त्रिपुरा के पूर्व मुख्यमंत्री बिप्लब देव, यूपी के पूर्व डीजीपी और बीजेपी सांसद बृजलाल, बीजेपी के एमपी कविता पाटीदार, बंगाल से बीजेपी विधायक अग्निमित्रा पॉल, ये सब शामिल हैं। बीजेपी के ये नेता सबसे पहले कोलकाता में माहेश्वरी भवन पहुँचे। यहाँ पर बीजेपी ने सियासी हिंसा के शिकार लोगों के लिए रिलीफ कैंप लगाया हुआ है। बीजेपी नेताओं ने रिलीफ कैंप में रह रहे लोगों से बात की और इसके बाद बीजेपी की टीम नॉर्थ बंगाल के कूच बिहार रवाना हो गई। बंगाल में चुनाव के नतीजे आने के बाद बसीरहाट, कूच बिहार, बर्धमान और नॉर्थ चौबीस परगना जिलों में हिंसा की कई घटनाएँ हुई हैं। इन घटनाओं में बीजेपी और टीएमसी के कई कार्यकर्ता घायल हुए हैं। आज पार्टी के वर्कर से मुलाकात के बाद रविशंकर प्रसाद ने कहा, बंगाल में हर चुनाव के बाद हिंसा होती है, ये ममता बनर्जी के लिए बहुत शर्म की बात है। रविशंकर प्रसाद ने कहा, उनकी पार्टी की महिला कार्यकर्ताओं को निशाना बनाया जा रहा है और इसको बीजेपी बर्दाश्त नहीं करेगी।
भाजपा के समर्थक कार्यकर्ता अपने गांव नहीं जा सकते, क्यों है ये? ये नहीं चलेगा, ये नहीं होना चाहिए। और आप पुलिस के लोगों को भेजती हैं रिकॉर्ड करने के लिए ताकि ईमानदारी से बात नहीं कही जाए। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। We condemn it. Mamata ji, shame on you. I repeat, shame on you. Bhajpa के लोग लड़ना जानते हैं शांतिपूर्ण तरीके से, लेकिन अपने कार्यकर्ताओं और वो भी हमारी महिला नेत्रियों का अपमान हम नहीं सहेंगे। ये बहुत विनम्रता से ममता जी आपसे हम कहना चाहते हैं, इसको आप बंद करिए, रोकिए, वरना जो भी नियम संविधान के अनुसार कार्रवाई होगी हम राष्ट्रीय अध्यक्ष को बताएँगे, उस पर विचार होगा।
रविशंकर प्रसाद ने ठीक कहा, बंगाल में चुनावी हिंसा कोई नई बात नहीं है, बार बार होती है। 2010 से पहले तक ममता बनर्जी चुनावी हिंसा के मुद्दे पर लेफ्ट फ्रंट के खिलाफ लड़ती थी और अब इसी मुद्दे पर बीजेपी ममता बनर्जी के खिलाफ लड़ रही है। ये सियासी झगड़ा है, लंबा चलेगा, लेकिन ममता बनर्जी की सरकार जिस तरह गवर्नर के साथ टकरा रही है, लोगों को गवर्नर से मिलने से रोक रही है, गवर्नर के खिलाफ केस दर्ज करे जा रहे हैं, ये अच्छी परंपरा नहीं है, क्योंकि गवर्नर राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच ब्रिज का काम करते हैं। अगर ये ब्रिज टूटा तो ये लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। लोकतंत्र पर और ईवीएम पर और इलेक्शन प्रोसेस पर आज एक बार फिर सवाल उठे। ईवीएम पर भी सवाल उठे। चुनाव के नतीजे आने के करीब दो हफ्ते बाद एलन मस्क के एक ट्वीट को आधार बनाकर विरोधी दलों ने ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग उठाई। असल में एलन मस्क ने Twitter पर लिखा कि ईवीएम को खत्म कर देना चाहिए क्योंकि ईवीएम को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या ह्यूमन इंटरवेंशन के जरिए हैक किया जा सकता है। एलन मस्क ने यह ट्वीट भारत के रेफरेंस में नहीं, अमेरिका के रेफरेंस में किया था। मस्क ने अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी के भतीजे और अमेरिकी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में independent candidate Robert F Kennedy junior के एक ट्वीट के जवाब में यह बात लिखी थी। कैनेडी ने प्यूर्टो रिको में हुई वोटिंग में गड़बड़ी के बारे में यह ट्वीट पोस्ट किया था। मस्क इसी का जवाब दे रहे थे। मामला पूरी तरह से अमेरिका से रिलेटेड था, लेकिन अमेरिका में एलन मस्क के इस ट्वीट पर कोई खास चर्चा नहीं हुई। लेकिन हमारे देश में एलन मस्क के ट्वीट को विरोधी दलों ने हाथों हाथ लिया। राहुल गांधी ने लिखा, जब संवैधानिक संस्थाएँ बंधक बन जाएँ तो चुनाव प्रक्रिया को सिर्फ जनता ही पारदर्शी बना सकती है। राहुल ने कहा, ईवीएम एक ब्लैक बॉक्स की तरह है, चुनाव आयोग या तो मशीन या इसकी प्रक्रिया को पारदर्शी बनाए या फिर इसे खत्म कर दे। अखिलेश यादव ने भी राहुल की लाइन पकड़ी और बैलेट से चुनाव कराने की मांग की।
एलन मस्क ने ईवीएम पर सवाल उठाया तो पूर्व केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर के साथ उनकी इस मुद्दे को लेकर एक्स पर, जिसे Twitter कहते हैं, उस पर बहस हुई। राजीव चंद्रशेखर ने कहा, भारत की ईवीएम दुनिया की बाकी देशों की ईवीएम से पूरी तरह अलग है। भारत की ईवीएम को हैक नहीं किया जा सकता। राजीव चंद्रशेखर ने कहा यह बात उन्होंने एलन मस्क को समझा दी है, लेकिन राहुल गांधी और विपक्ष के नेताओं को समझा पाना नामुमकिन है, क्योंकि वो खुद से बड़ा टेक्निकल एक्सपर्ट किसी को समझते ही नहीं।
उन्होंने जो कहा ईवीएम्स के बारे में, उन्होंने एक कॉन्टेक्स्ट में कहा और उन्होंने मुझे लगता है कहा क्योंकि वो इंडिया के ईवीएम और यूएस के ईवीएम में जो फ़र्क है उसके बारे में वो जानते नहीं थे। हमारे ईवीएम, हमारे देश में के ईवीएम जो हैं, यूएस के ईवीएम्स और वेस्टर्न यूरोप के ईवीएम से बहुत ही अलग हैं। उनका आर्किटेक्चर में ही एक सिक्योरिटी का एक, एक डिज़ाइन फीचर है। तो मैंने हमारे मैंने ट्वीट में कहा कि देखिए इलॉन मस्क जी, ये गलत है कि सभी ईवीएम्स हैकेबल है और हमारे देश के जो ईवीएम्स हैं दुनिया को हम दिखा सकते हैं कि कैसे बना बनाया जाए ईवीएम जो हैक प्रूफ है, जो सिक्योर है। तो अगर हम प्रैक्टिकली देखें, समझे इंडियन ईवीएम के आर्किटेक्चर और डिज़ाइन को, तब ये जो उन्होंने वो कह रहे हैं वो गलत साबित होगा। तो मैंने वो कहा। तो देखिए, ये मैं बहस नहीं है, आपने जैसे कहा एक हेल्दी डिबेट है, वो उनके मन में जो अंडरस्टैंडिंग है उसको मैंने क्लैरिफाई करने की कोशिश की। लेकिन हमारे देश में जो टेक्नोलॉजी जीनियसेस हैं, राहुल गांधी के पीएचडी और पोस्ट डॉक्टरल स्टडीज़ और उनके कांग्रेस में जो इतने विद्वान हैं, उनके सामने तो हम कुछ है नहीं। इलॉन मस्क क्या चीज़ है, मैं क्या क्या चीज़ हूँ। तो देखिए, उनके ज्ञान के बारे में मैं कहना नहीं चाहता हूँ और कोई कह भी नहीं पाएगा, क्योंकि उनका जो नॉलेज है, डीप अंडरस्टैंडिंग है, वो जुपिटर से वो लेकर आए हैं। जुपिटर एस्केप वेलोसिटी, आलू को सोना बनाना, उनके पास जो टेक्नोलॉजी की काबिलियत है हमारे देश में या दुनिया भर में किसी और के लिए पास नहीं है। राहुल गांधी के नेतृत्व में इंडी अलायंस, जो पुराने ज़माने में यूपी अलायंस होता था, हारा है। तो उससे डिस्ट्रैक्ट करने के लिए अगर वो समझते हैं कि उनके हार में उनको जीत मिल गया है, 99 सीट्स में वो बहुत खुश हैं और ईवीएम के बारे में टिप्पणी कर कर अपने कार्यकर्ता लोगों को डिस्ट्रैक्ट करना चाहते हैं, वो करें।
लेकिन कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और दूसरे नेताओं ने कहा कि राजीव चंद्रशेखर क्या एलन मस्क से ज़्यादा ज्ञानी है? उनका दावा है कि एलन मस्क टेक्नोलॉजी को अच्छी तरह समझते हैं, बड़ी बड़ी कंपनियां चलाते हैं, अगर वो कोई बात कह रहे हैं तो उसे गंभीरता से लेने की ज़रूरत है।
समाजवादी पार्टी के महासचिव रामगोपाल यादव ने कहा, जब अमेरिका और जर्मनी जैसे देशों में बैलेट से चुनाव हो सकते हैं, इन देशों ने ईवीएम को नकार दिया है, तो फिर भारत में ईवीएम को लेकर जिद क्यों की जा रही है?
मस्क ने जब कहा कि ईवीएम हैक की जा सकती है तो हैक की जा सकती है। एलन मस्क से बड़ा एक भी टेक्नीशियन नहीं है जिसका ये Twitter है, जिसका अब एक्स है, वो एलन मस्क का है। दुनिया का सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी का मालिक है। जब वो कहता है कि ईवीएम हैक हो सकती है, ईवीएम में डाटा फीड किया जा सकता है, तो जो हमारे यहाँ लोगों को संदेह था वो सही है। और इसीलिए हम लोग पहले से भी कहते आए थे कि ईवीएम की जगह बैलेट पेपर से वोट पड़ना चाहिए। दुनिया में जहाँ लोगों ने चलाई ईवीएम पहले, वो बंद की और बैलेट पेपर से ही चुनाव होता है। अमेरिका, इंग्लैंड जैसे एडवांस कंट्रीज में भी, जर्मनी में भी।
एनसीपी के नेता और फॉर्मर मिनिस्टर प्रफुल्ल पटेल ने एलन मस्क को करारा जवाब दिया। पटेल ने कहा, एलन मस्क अमेरिका में बैठे हैं, वो वहाँ बैठकर कारें बनाएँ, अपनी कंपनियाँ चलाएँ, भारत को फ्री सलाह की जरूरत नहीं है।
इलॉन मस्कला सांगा की
एलन मस्क को मुफ्त की सलाह नहीं देनी चाहिए, उन्हें वहाँ बैठकर कार बनानी चाहिए। हमें मुफ्त की सलाह ना दे। इस चुनाव के बाद ईवीएम पर सवाल उठाने वालों का मुँह बंद हो गया है। इस इलेक्शन का नतीजा तो ये बता रहा है। मेरे फायदे का होगा तो मुझे बढ़िया लगता है, मेरे नुकसान का हुआ तो ईवीएम को गाली दो। ऐसा थोड़े ही होता है।
ईवीएम को गाली दो, ऐसा थोड़ी होता है।
ईवीएम का मामला ऐसा हो गया है कि बार बार झूठ बोलो, तरह तरह से सवाल उठाओ ताकि लोगों के मन में डाउट क्रिएट हो जाए। और इस बार तो कमाल ये हुआ कि ईवीएम पर सवाल एलन मस्क ने उठाए, अमेरिका में उठाए, किसी दूसरे इलेक्शन के बारे में कमेंट किया, लेकिन हमारे लोग मैदान में उतर गए। सुप्रीम कोर्ट कह चुका है, इलेक्शन कमीशन 100 बार सबूत देकर समझा चुका है, लेकिन कुछ लोग ईवीएम पर सवाल उठाने पर आमादा हैं। उसी ईवीएम पर जिससे राहुल गांधी दो-दो इलाकों में चुनाव जीत कर आए, उसी ईवीएम पर जिससे निकले वोटों से बीजेपी की सीटें इस बार कम हो गईं। जिन पार्टियों ने ईवीएम से बीसियों चुनाव जीते, वो ईवीएम को सही मानने को तैयार नहीं है, इलेक्शन कमीशन की बात समझने को तैयार नहीं है। मोदी विरोधी मोर्चे की थिंकिंग देखिए, महाराष्ट्र में एक सीट पर चुनाव हार गए, कम वोटों से हार गए, इसलिए सारा सिस्टम खराब है, इसलिए ईवीएम फ्रॉड है, इसलिए ईवीएम हैक की जा सकती है, इसलिए चुनाव आयोग बायस्ड है। ये बिल्कुल नेगेटिव थिंकिंग है। अगर किसी को लगता है कि चुनाव में गड़बड़ हुई है तो इसके लिए कोर्ट जाना चाहिए, तरीका है, पिटीशन फाइल करनी पड़ती है। जहां तक ईवीएम का सवाल है, हमारे देश की ईवीएम में और बाकी देशों के ईवीएम के सिस्टम में जमीन आसमान का फर्क है।
हमें अपने इलेक्टोरल प्रोसेस पर गर्व होना चाहिए। जो ईवीएम हमारी चुनाव व्यवस्था की कुशलता का सिंबल है, हम उसे दोष न दें तो बेहतर होगा। सोशल मीडिया के कारण आजकल हिट एंड रन बड़ी नॉर्मल सी बात हो गई है। कोई भी किसी इंस्टीट्यूशन के बारे में, किसी सिस्टम के बारे में, इंडिविजुअल के बारे में आधा सच आधा झूठ बोलकर भाग जाता है, फिर संस्थान सफाई देते रहते हैं। अच्छी बात है कि आजकल कोर्ट ऐसा झूठ बोलने वालों की खूब खबर लेता है और महाराष्ट्र में यही हुआ। मुंबई नॉर्थ वेस्ट सीट के नतीजों को लेकर कल मुंबई के एक न्यूज़पेपर ने खबर छापी, वोटों की गिनती में हेराफेरी की आशंका जताई और आज न्यूज़पेपर ने अपनी खबर पर माफी मांग ली, रिजॉइंडर छाप दिया। लेकिन महाराष्ट्र में इसी झूठी खबर को आधार बनाकर महाविकास आघाड़ी के नेताओं ने ईवीएम पर और चुनाव आयोग की भूमिका पर सवाल खड़े किए। असल में Mumbai north west seat Uddhav Thackeray की पार्टी के उम्मीदवार अमोल कीर्तिकर को एकनाथ शिंदे की शिवसेना के उम्मीदवार रविंद्र वायकर ने सिर्फ 48 वोटों से हरा दिया। नतीजे आने के 11 दिन बाद कल मुंबई के एक अखबार में खबर छपी थी कि रविंद्र वायकर के एक रिश्तेदार ने काउंटिंग सेंटर पर फोन का इस्तेमाल किया, इस फोन पर ओटीपी आई और इसके जरिए ईवीएम को अनलॉक किया गया। पुलिस में इसे लेकर एफआईआर भी दर्ज है, जिसकी जांच की जा रही है। हालांकि इलेक्शन कमीशन ने तुरंत इस खबर को खारिज किया, साफ-साफ कहा कि ईवीएम को अनलॉक करने के लिए किसी तरह के ओटीपी की जरूरत नहीं होती, यह गलत है। लेकिन यह सही है कि काउंटिंग सेंटर पर किसी को फोन ले जाने की इजाजत नहीं होती, कुछ चुनाव कर्मचारियों को फोन रखने की इजाजत होती है। एक कर्मचारी के फोन का इस्तेमाल रविंद्र वायकर के रिश्तेदार ने किसी व्यक्ति को फोन करने के लिए किया, ये गलत था, लेकिन इसका ईवीएम से या काउंटिंग से कोई लेना देना नहीं है। क्योंकि इलेक्शन ड्यूटी पर तैनात कर्मचारी ने रविंद्र वायकर के रिश्तेदार को अपना फोन दिया, उन्होंने काउंटिंग सेंटर के भीतर फोन का इस्तेमाल किया, इसलिए इस मामले में एफआईआर दर्ज करवाई गई है। इसके बाद जिस अखबार ने खबर छापी थी उसने अपनी खबर को वापस ले लिया, इसे गलत बताया और माफी भी मांग ली। लेकिन आदित्य ठाकरे ने कहा इलेक्शन कमीशन कॉम्प्रोमाइज्ड है, काउंटिंग में धांधली की है, इलेक्शन प्रोसेस ट्रांसपेरेंट नहीं है, अब इस मसले पर कानूनी लड़ाई लड़ी जाएगी।
निवडणुकीच्या निकालावर आणि निवडणूक
चुनाव नतीजे आने के बाद इस बात की चर्चा सिर्फ देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी हो रही है कि ईवीएम का इस्तेमाल होना चाहिए या नहीं। एलॉन मस्क भी इसकी बात कर रहे हैं, लेकिन इसके टेक्निकल इशू के बारे में ज्यादा बात नहीं करके देश भर में सिर्फ मुंबई नॉर्थ वेस्ट सीट की चर्चा हो रही है।
इस चुनाव नतीजे पर और जिस तरह चुनाव आयोग ने हमारी पार्टी के नाम और सिंबल को लेकर जो फैसला दिया है, उससे ये बात सिद्ध हो गई है कि इलेक्शन कमीशन कॉम्प्रोमाइज्ड है। इसको लेकर विपक्ष के कई नेता सवाल उठा चुके हैं कि चुनाव आयोग किसी पार्टी के कार्यालय की तरह काम कर रहा है। इतनी साजिश के बाद भी इंडिया गठबंधन ने अच्छे नंबर प्राप्त किए हैं। अगर ये गड़बड़ी ना होती तो केंद्र की सरकार बदल जाती। मुझे लगता है कि फ्रॉड हुआ है। सवाल यह है कि मुंबई नॉर्थ वेस्ट सीट पर काउंटिंग सही थी क्या? इस पर पारदर्शिता होनी चाहिए, वोट काउंटिंग सही होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी बरतना चुनाव आयोग की जिम्मेदारी है। आज ये लड़ाई शुरू हो गई है। जो सवाल ईवीएम को लेकर है, इस पर देश की दूसरी जगहों पर भी सवाल खड़े हो सकते हैं। जो बीजेपी जीत की बात करती है, तब हो सकता है कि ये 303 से 240 सीट पर आ जाएं। देश में साफ सुथरे चुनाव होते तो बीजेपी 40 सीट भी ना जीतती। इस मुद्दे को बीजेपी डाइवर्ट कर रही है। जो सवाल हम उठा रहे हैं उस पर चुनाव आयोग ने ध्यान नहीं दिया तो हम कोर्ट में जाएंगे, हम जीतेंगे। नॉर्थ वेस्ट सीट हमारी है।
हा विजय जिंकणार म्हणजे हा विजय आम्ही।
संजय राउत ने भी कहा कि इलेक्शन कमीशन बीजेपी के इशारे पर काम करता है, उस पर यकीन नहीं किया जा सकता। आदित्य ठाकरे और संजय राउत को जवाब दिया एकनाथ शिंदे की पार्टी के नेता संजय निरुपम ने। संजय निरुपम ने कहा, विपक्ष के नेताओं ने ईवीएम को लेकर फेक नैरेटिव फैलाया। जिस अखबार की खबर के आधार पर विपक्ष ने ये झूठ फैलाया, अब उसने भी क्लैरिफिकेशन छाप दिया है, माफी मांग ली है। संजय निरुपम ने कहा, इस मामले में जो केस दर्ज हुआ है वो भी ईवीएम हैकिंग का नहीं है, वो काउंटिंग सेंटर में फोन के इस्तेमाल का है। इसलिए अब विपक्ष के नेताओं को भी माफी मांग लेनी चाहिए।
कम से कम देश के तमाम नेताओं को यह स्वीकार कर लेना चाहिए कि 2024 में ईवीएम हैक नहीं हुआ था। अगर ईवीएम हैक होता तो राहुल गांधी दो-दो सीटों से 2.5 लाख 3 लाख वोट से नहीं जीत जाते। अगर ईवीएम हैक होता तो बीजेपी सिर्फ 240 सीट नहीं जीतती। अगर ईवीएम हैक होता तो कांग्रेस पार्टी 99 सीटें नहीं जीतती। और अगर ईवीएम हैक होता तो उबाठा वाले लोग इतनी सारी सीटें मुंबई में नहीं जीत पाते। तो यह एक दुष्प्रचार कल अखबार के जरिए किया गया। आज मुझे अच्छा लगा कि जिस अखबार ने यह फर्जी खबर छापी थी उसने माफी मांग ली है। मैं चाहता हूं कि राहुल गांधी भी उस फर्जी खबर को आगे बढ़ाने के लिए माफी मांगे और बाकी जिन नेताओं ने भी उस फर्जी खबर के आधार पर हमारे देश में लोकतांत्रिक व्यवस्था <clears throat> और चुनावी प्रक्रिया को बदनाम करने का षड्यंत्र रचा, उन सबको माफी मांगनी चाहिए। एलन मस्क जो भी हैं वो कोई बहुत बड़े टेक्निकल आदमी तो नहीं है, वो एक व्यापारी हैं, एक बिजनेसमैन है, चैट जीपीटी के मालिक भी हैं। और चैट जीपीटी पे आप पूछिए कि आप क्या इंडिया में ईवीएम हैक होता है, तो वो बताता है कि नहीं होता, हो ही नहीं सकता।
इसका मतलब एलन मस्क खुद ही गलत इंफॉर्मेशन दे रहा है, उनकी गलत जानकारी को इंडोर्स कौन कर रहा है? हमारे देश के विपक्ष के नेता संजय राउत रोज झूठ बोलते रहते हैं, उनके झूठ के ऊपर विश्वास करने की आवश्यकता नहीं है। अगर कह रहे हैं कि वनराई पुलिस स्टेशन का सीनियर पीआई छुट्टी पे भेज देगा, ये सरासर झूठ है। वनराई पुलिस स्टेशन का सीनियर पीआई पूरे वहीं पर है और उस पूरे मामले को इन्वेस्टिगेट कर रहा। इन्वेस्टिगेशन का विषय क्या है कि वहां पर काउंटिंग सेंटर पर मोबाइल कैसे पहुंचा, अनऑथराइज मोबाइल, बिल्कुल उसकी जांच होनी चाहिए।
चूंकि उद्धव ठाकरे की पार्टी ने मुंबई नॉर्थ वेस्ट सीट की रिटर्निंग ऑफिसर के रोल पर सवाल उठाए, इसलिए इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी सफाई दी गई। चुनाव आयोग ने साफ-साफ कहा कि ईवीएम को अनलॉक करने के लिए किसी ओटीपी की जरूरत नहीं होती है। ये एक स्टैंड अलोन डिवाइस है जिसे हैक नहीं किया जा सकता। मुंबई उत्तर पश्चिम सीट की प्रिजाइडिंग ऑफिसर वंदना सूर्यवंशी ने बताया कि काउंटिंग सेंटर के अंदर जो फोन था वो उन लोगों को ले जाने की इजाजत दी गई थी जो इलेक्शन का डेटा सॉफ्टवेयर में लोड करते हैं।
ईवीएम पे कोई ओटीपी नहीं आता है, ईवीएम का ओटीपी होता ही नहीं है। ईवीएम स्टैंड अलोन है। जो हमारे यहाँ एनकोर के लिए, एनकोर एक ऑनलाइन सिस्टम है जहाँ डेटा कंपाइलेशन होता है। नॉट ओनली डेटा कंपाइलेशन, पूरा जब से इलेक्शन डिक्लेयर होता है हर चीज़ जो नॉमिनेशंस आते हैं हमारे पास, जो वैलिडली नॉमिनेट होते हैं, फिर जो एफिडेविट है, सब वहाँ अपलोड करते हैं। तो हर चीज़ जो इलेक्शन में होती है वो एनकोर पे हम अपलोड कर, करते हैं। तो जो काउंटिंग का डेटा है उसके लिए भी वो यूज़ करते हैं। तो इसी हिसाब से कुछ लोगों के हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में के, हर लोकसभा विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में के जो एआरओ है, सहायक निवडणूक निर्णय अधिकारी, निर्वाचन अधिकारी, उन्होंने अपने अपने ऑफिस के लोगों के नंबर अंडर देयर सिग्नेचर दिए थे, तो उनको हमने अलाउ किया था।
मुंबई नॉर्थ पश्चिम नॉर्थ वेस्ट सीट के नतीजों को मुद्दा सिर्फ इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि जीत हार का अंतर यहां बहुत कम रहा। शिंदे की शिवसेना के उम्मीदवार ने उद्धव ठाकरे के उम्मीदवार को सिर्फ 48 वोटों से हराया। इसलिए यह साबित करने की कोशिश की जा रही है कि ईवीएम के जरिए गड़बड़ी हुई, लेकिन पहले कई बार हार जीत का अंतर इससे कम रह चुका है। कई बार तो नेता एक वोट से चुनाव हारे और जीते हैं। 2008 का राजस्थान का असेंबली इलेक्शन मुझे याद है। सीपी जोशी कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री पद की कुर्सी के सबसे बड़े दावेदार थे, लेकिन नाथद्वारा सीट पर सीपी जोशी बीजेपी के कल्याण सिंह चौहान से सिर्फ एक वोट से हार गए थे। इसी तरह कर्नाटक में 2004 के असेंबली इलेक्शन के वक्त कांग्रेस के उम्मीदवार ध्रुव नारायण सिंह ने जेडीएस के ए आर कृष्णमूर्ति को सिर्फ एक वोट से हराया था और ये दोनों चुनाव ईवीएम से हुए थे, लेकिन तब किसी ने ईवीएम पर उंगली नहीं उठाई। इसलिए यह कहना कि मुंबई नॉर्थ वेस्ट सीट पर जीत का हार, जीत का अंतर कम है, इसलिए ईवीएम दोषी है, ईवीएम में गड़बड़ी की गई है, ये ठीक नहीं है। देश में अब तक ईवीएम के जरिए एक सौ तिरपन चुनाव हो चुके हैं, 148 विधानसभाओं के और 5 लोकसभा के। हर बार हारने वाले ईवीएम को दोष देते हैं और जब वो जीत जाते हैं तो वही ईवीएम अच्छी और निष्पक्ष हो जाती है। राहुल गांधी पिछले चुनाव में अमेठी से हार गए थे तो ईवीएम खराब थी। इस बार अमेठी से जीत गए तो ईवीएम ठीक है। अब ये कैसे हो सकता है? इस बार राहुल गांधी रायबरेली से भी जीते और वायनाड से भी जीते तो दोनों जगह ईवीएम ठीक थी, और जहां विपक्ष का उम्मीदवार हार गया वहां ईवीएम बेकार और नकारा हो गई। वैसे आज राहुल गांधी ने वायनाड सीट छोड़ने का औपचारिक ऐलान भी कर दिया। राहुल गांधी रायबरेली से सांसद बने रहेंगे, वायनाड सीट छोड़ेंगे। अब वायनाड से प्रियंका गांधी चुनाव लड़ेंगी। आज मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और केसी वेणुगोपाल ने लंबी मीटिंग की। इस मीटिंग में फैसला हुआ कि राहुल गांधी को रायबरेली की सीट रिटेन करनी चाहिए और वायनाड सीट से प्रियंका को चुनाव लड़ना चाहिए। प्रियंका गांधी भी वायनाड से चुनाव लड़ने के तैयार हो गई। इस मीटिंग के बाद खड़गे ने कहा, क्योंकि रायबरेली सीट से गांधी नेहरू परिवार का पुराना नाता है, इसलिए राहुल रायबरेली से सांसद बने रहेंगे और प्रियंका गांधी वायनाड के लोगों को राहुल की कमी खलने नहीं देंगी।
हमारे नेता राहुल गांधी जी दो जगह से चुन के आए हैं। पार्टी ने ये तय कर दिया कि राहुल गांधी जी अपना रायबरेली का सीट रखना चाहिए, क्योंकि उस फैमिली के साथ बड़ा जुड़ाव है वहाँ से और पीढ़ियों से वहाँ पर वो लड़ते आए हैं। हमने ये तय करा कि वायनाड से खाली सीट पे प्रियंका जी लड़ना चाहिए और इसीलिए हम पार्टी के ओर से और मेरे ओर से उनको धन्यवाद देता हूं कि हमारी बात को उन्होंने रखी है। जब ये हाथरस का ये हादसा हुआ था तो उस वक्त उन्होंने कहा था, मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, तो वो लड़की लड़ सकती है वहाँ से।
इसके बाद राहुल गांधी ने कहा, वायनाड और रायबरेली में से किसी एक को चुनना आसान नहीं था। उन्होंने रायबरेली को चुना है, लेकिन वो वायनाड को भूलेंगे नहीं। राहुल गांधी ने कहा कि प्रियंका गांधी के साथ मिलकर वो वायनाड के लोगों की सेवा भी करते रहेंगे।
मेरा रायबरेली से और वायनाड से इमोशनल कनेक्शन है। पिछले पाँच सालों में मैं वायनाड का एमपी था और वायनाड के सब लोगों ने, हर पार्टी के लोगों ने प्यार दिया, तो उसके लिए मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ और पूरी ज़िंदगी उसको याद रखूँगा। प्रियंका वायनाड से चुनाव लड़ेगी, मगर मैं भी पीरियोडिकली वायनाड जाऊंगा और जो वायदे हमने वायनाड को किए थे उनको हम पूरा करेंगे। रायबरेली का पुराना रिश्ता है, काफ़ी खुशी हो रही है कि मैं उनको फिर से रिप्रेजेंट करूंगा, मगर आसान निर्णय नहीं था, मुश्किल निर्णय था क्योंकि जुड़ाव दोनों के साथ है।
प्रियंका गांधी ने कहा कि रायबरेली और अमेठी से तो पुराना रिश्ता है, लेकिन वायनाड से चुनाव जीतने के बाद अगर उन्हें वहां के लोगों के लिए काम करने का मौका मिला तो ये उनके लिए भी खुशी की बात होगी।
बहुत खुश हूँ मैं। I am very happy to be able to represent Wayanad and all I'll say is that I won't let them feel his absence. As he said, he'll come many times with me, but I will work as hard and I will try my best to make everybody happy and to be a good representative. और रायबरेली के साथ तो मैं, मेरा बहुत ही पुराना रिश्ता भी है और 20 सालों से मैंने काम किया है दोनों रायबरेली और अमेठी में, तो वो रिश्ता तो कहीं मतलब किसी भी तरह से टूट नहीं सकता। उसको कायम रखने के लिए हम दोनों हैं और भैया की मैं मदद रायबरेली में भी करूंगी और जैसे इन्होंने कहा हम दोनों रायबरेली में भी हम दोनों मौजूद होंगे और वायनाड में भी।
दोनों को, दोनों को दो सांसद मिल रहे हैं, <laughs> सिंपल सी बात है।
कांग्रेस ने राहुल गांधी के वायनाड छोड़ने के बारे में जो ऐलान किया वो सबको पहले से पता था। ये भी पता था वो रायबरेली रिटेन करेंगे। बस आज ये बात नहीं निकली कि प्रियंका वायनाड से चुनाव लड़ेंगी। प्रियंका चुनाव जीत जाएंगी, संसद पहुंच जाएंगी, ये निश्चित लगता है, पर यह बहुत पहले हो जाना चाहिए था। प्रियंका की अच्छी बात यह कि वो रेलेवेंट इश्यूज उठाती हैं, तीखे कमेंट भी करती हैं, पर भाषा के शालीनता और मर्यादा का ध्यान रखती हैं।
अब प्रियंका वायनाड से इलेक्शन की तैयारी करेंगी। दूसरी तरफ बीजेपी आने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। जिन राज्यों में अगले कुछ महीनों में चुनाव होने हैं, उन राज्यों में आज बीजेपी ने चुनाव प्रभारियों की नियुक्ति कर दी। महाराष्ट्र में भूपेंद्र यादव को इंचार्ज और अश्विनी वैष्णव को को इंचार्ज बनाया गया है। धर्मेंद्र प्रधान और विप्लव कुमार देव को हरियाणा का प्रभारी और उप प्रभारी बनाया गया है। शिवराज चौहान और हिमंता बिस्व शर्मा को झारखंड की और जी किशन रेड्डी को जम्मू कश्मीर की जिम्मेदारी दी गई है। अब बात करते हैं दिल्ली में पानी की किल्लत पर। इस पर बहुत राजनीति हो रही है। आम आदमी पार्टी दिल्ली में पानी की कमी के लिए बीजेपी को जिम्मेदार बताती है और बीजेपी वाटर क्राइसिस को लेकर केजरीवाल सरकार की नाकामियां गिनाती है। आज दिल्ली बीजेपी के नेताओं ने राजधानी में 14 जगह पानी की कमी के मुद्दे पर प्रदर्शन किए, केजरीवाल सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। दिल्ली बीजेपी नेताओं का आरोप है कि दिल्ली में पानी की कमी नहीं है। केजरीवाल सरकार के मिसमैनेजमेंट और टैंकर माफिया से सांठगांठ के चक्कर में दिल्ली की जनता को बूंद बूंद पानी के लिए तरसना पड़ रहा है।
लगातार दिल्ली में पानी की चोरी हो रही है। पानी की चोरी, पानी की कालाबाजारी अरविंद केजरीवाल, उनके मंत्री, उनके विधायक कर रहे हैं। अगर ये पानी की चोरी, कालाबाजारी और ये बर्बादी रोक ली जाए, पानी का लीकेज रोक लिया जाए तो दिल्ली को पूरा पानी मिल सकता है। दिल्ली में आज जो पानी के लिए हाहाकार मचा है उसका कोई जिम्मेदार है तो अरविंद केजरीवाल, उनकी सरकार है।
लेकिन आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने आरोप लगाया कि बीजेपी पानी के मुद्दे पर राजनीति कर रही है। हरियाणा सरकार जानबूझकर दिल्ली को पानी की सप्लाई नहीं कर रही है। एलजी भी बीजेपी के एजेंट की तरह काम कर रहे हैं और बीजेपी के नेता दिल्ली के लोगों का साथ देने के बजाय जल बोर्ड के दफ्तर में तोड़फोड़ कर रहे हैं, धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं। संजय सिंह ने कहा यह सब बीजेपी का सियासी ड्रामा है।
पिछले कई दिनों से भारतीय जनता पार्टी के द्वारा प्रायोजित पानी का संकट चल रहा है। दिल्ली के लोगों को पानी उपलब्ध ना हो और इसके लिए जितने जतन, जितनी साजिश, जितने तरीके से दिल्ली को पानी संकट में डाल सकते हैं, पूरी की पूरी पूरी कोशिश बीजेपी के लोग कर रहे हैं। पानी का उत्पादन कम क्यों हो रहा है? क्योंकि पानी पीछे से हमको मिल नहीं रहा है। और जब हम हरियाणा सरकार से बार-बार अनुरोध करते हैं तो वो हमारी बात नहीं सुनते। दूसरा, जब एलजी साहब से शिकायत कीजिए तो एलजी साहब शिकायतों का निस्तारण करने के बजाय उसमें अपना राजनीतिक स्टेटमेंट जारी करते रहते हैं।
उनको, उनका भी इंटरेस्ट इस बात में है कि दिल्ली में कैसे पानी की समस्या रहे। जब लोग पानी के संकट से जूझ रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी के लोग हल्ला, हंगामा, गुंडागर्दी, ऑफिस में तोड़फोड़, पानी की सप्लाई रोकना, पानी की पाइप तोड़ना, ये कर रहे हैं।
जब संजय सिंह बीजेपी को कोस रहे थे, उस वक्त दिल्ली सरकार की वाटर मिनिस्टर आतिशी सिंह वजीराबाद बैराज का दौरा कर रही थी। आतिशी ने जल बोर्ड के अधिकारियों के साथ बात की और इसके बाद रिपोर्टर को सूखे पड़े बैराज का हाल दिखाया और कहा कि दिल्ली में पानी की किल्लत की सबसे बड़ी वजह यह है कि हरियाणा से पानी आ नहीं रहा, इसीलिए वजीराबाद बैराज सूखे तालाब जैसा नजर आता है। आतिशी ने कहा, जब तक हरियाणा पर्याप्त पानी दिल्ली को नहीं देगा, दिल्ली की मुसीबत कम नहीं होगी।
आज यहाँ पे वजीराबाद बराज में इतना सा पानी बचा है कि उसमें हमारे सामने चिड़िया उस पानी में खड़ी हैं, वहां पे बीच में से मिट्टी दिखने लग गई है, आइलैंड्स दिखने लग गए हैं। तो जो सारा पानी यहाँ से वजीराबाद वाटर ट्रीटमेंट प्लांट जाता था, चंद्रावल वाटर ट्रीटमेंट प्लांट जाता था, ओखला वाटर ट्रीटमेंट प्लांट जाता था, इन तीनों वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में पानी के प्रोडक्शन की अब समस्या हो रही है। दिल्ली में पानी का प्रोडक्शन यमुना के पानी से होता है। वो पानी, एक हिस्सा पानी यहाँ पे वजीराबाद बराज पे आता है, दूसरा मुनक कनाल से बवाना कॉन्टैक्ट पॉइंट पर आता है। एक तरफ मुनक कनाल में पानी कम आ रहा है, दूसरी तरफ वजीराबाद बराज पे बिल्कुल भी पानी नहीं है। हम तो एक बार फिर हरियाणा से अपील करेंगे कि दिल्ली वाले बहुत परेशान हैं। हम हरियाणा से अपील करेंगे कि वो यहाँ पर यमुना में पानी छोड़ें, क्योंकि वो जब तक यमुना में पानी नहीं छोड़ेंगे दिल्ली में पानी की कमी लगातार बनी रहेगी।
नेता बीजेपी को हो या आम आदमी पार्टी के या कांग्रेस के, सब के सब राजनीतिक बयानबाजी कर रहे हैं, एक दूसरे पर इल्जाम लगा रहे हैं, लेकिन इससे दिल्ली के लोगों को कोई फायदा नहीं हो रहा। चाणक्यपुरी, ओखला, नांगलोई, किराड़ी, उस्मानपुर, ये ऐसे इलाके हैं जहां लोग एक-एक बाल्टी पानी के लिए तरस गए हैं। टैंकर से पानी की सप्लाई हो रही है, लेकिन ये बहुत कम है। कल आतिशी ने इल्जाम लगाया था कि पाइपलाइन को नुकसान पहुंचाने की साजिश हो सकती है, इसलिए पाइपलाइन की सुरक्षा के लिए पुलिस तैनात की जाए। आज इसका असर दिखाई दिया। दिल्ली पुलिस की टीम पेट्रोलिंग करके पानी के लीकेज के बारे में पता लगा रही है, लेकिन दिल्ली के लोगों की मुसीबत पहले की तरह बनी हुई है। लोग दफ्तर जाने के बजाय, काम करने के बजाय पानी के टैंकर के पीछे दौड़ रहे हैं और फिर भी पानी नहीं मिलता तो पानी खरीद कर पी रहे हैं।
ये कहा जा रहा था कि इस इलाके में सब घर में नल लग गए हैं, पानी आ रहा है, उसकी सच्चाई है उसमें कुछ?
सर, कभी भी आप वहाँ सप्लाई खुलवा करके जिसको न विश्वास हो वो आकर के देख सकता है कि पानी आ रहा नहीं आ रहा है।
सरकार ये कह रही कि फ्री में पानी दे रहे हैं।
फ्री में पानी कुछ नहीं दे रहे बाबू ना, फ्री में कुछ नहीं दे रहे हैं।
हाँ अच्छा अच्छा, कैसे दे, पैसा देना पड़ रहा है पानी के लिए आप लोगों को?
पैसा मोल का खरीद के पी रहा हूँ पानी, ये मोले तो पी रहा हूँ ना, कोई मंगाएगा तभी तो देगा, तभी तो पीऊंगा मैं पानी।
हम्म हम्म
हाँ, पैसा बिना पैसा के पानी नहीं मिला बाबू,
डे, डेली नहीं आता इधर टैंकर क्या?
नहीं डेली नहीं आता। कभी केहू मंगा लिया चार दिन पाँच दिन पे पैसे, तब पानी दो लीटर मिला, तीन लीटर मिला, दस लीटर मिला, पाँच लीटर मिला, उसी में गुजारा करते हैं।
गर्मी के मौसम में दिल्ली में पानी की प्रॉब्लम नई नहीं है। हर साल इसी तरह की तस्वीरें दिखाई देती हैं, इसी तरह की बातें, इसी तरह की शिकायतें सुनने को मिलती हैं। हकीकत यह है कि न जल बोर्ड के अफसरों को और न दिल्ली सरकार को यह पता है कि दिल्ली में पानी की किल्लत की असली वजह है क्या। इसीलिए नेताओं और अफसरों के बयान रोज रोज बदलते हैं। जैसे पहले कहा गया कि हरियाणा की बीजेपी सरकार दिल्ली को उसके हिस्से का पानी नहीं दे रही, हरियाणा सरकार ने पानी की सप्लाई का डेटा जारी कर दिया। तो केजरीवाल की सरकार ने कहा कि दिल्ली राजधानी है, दिल्ली में पानी की कमी है, इसलिए इंसानियत के नाते हरियाणा सरकार को दिल्ली को और ज्यादा पानी देना चाहिए। फिर जब पानी की बर्बादी की बात सामने आई तो आतिशी ने कह दिया कि बीजेपी के लोग पानी सप्लाई करने वाली पाइपलाइंस को नुकसान पहुंचा सकते हैं। कुल मिलाकर इस मुद्दे पर सिर्फ सियासत हो रही है। पानी की किल्लत का दोष दूसरों के सिर मढ़ने की कोशिश हो रही है और इससे दिल्ली के हालात नहीं सुधरेंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि कर्नाटक में कांग्रेस की राज्य सरकार ने चुनाव के बाद जनता को क्या रिटर्न गिफ्ट दिया। कर्नाटक में पेट्रोल और डीजल तीन रुपए महंगा हो गया। सिद्धारमैया की सरकार ने पेट्रोल डीजल पर लोकल टैक्स बढ़ा दिया। सरकार के इस फैसले के खिलाफ आज बीजेपी ने पूरे कर्नाटक में विरोध प्रदर्शन किए। बीजेपी का कहना है कि कर्नाटक सरकार ने चुनाव से पहले लोगों से वादा किया था कि वो पेट्रोल और डीजल का दाम नहीं बढ़ाएंगे, लेकिन अब जनता ने कांग्रेस को वोट नहीं दिया, कांग्रेस को उम्मीद के मुताबिक सीटें नहीं मिली, तो कांग्रेस सरकार ने कर्नाटक के लोगों से बदला लेने के लिए पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ा दी। जवाब में मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने कहा, जब मोदी सरकार एक्साइज ड्यूटी बढ़ाती है तो कोई कुछ नहीं बोलता। सरकार को विकास से जुड़े कामों के लिए पैसे की जरूरत है, इसलिए उन्होंने पेट्रोल डीजल पर टैक्स बढ़ाया है, तो बीजेपी इस पर सियासत क्यों कर रही है? सिद्धारमैया ने कहा कि यह बीजेपी का दोहरा चरित्र है।
Have raised On petrol, sale tax, 3 rupees on petrol and 3 rupees on diesel. Still, we are less than the, the neighboring states rates. We are less than the neighboring states. See, the BJP people, for political reasons, they are making this as an issue. They are making this as an issue. When Narendra Modi ji raised additional excise duty on petrol and diesel, they are keeping quiet.
केंद्र सरकार में पेट्रोलियम मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि सिद्धारमैया अब चाहे कुछ भी कहें, कोई भी बहाना बनाएं, लेकिन सच तो यह है कि उनकी पार्टी ने लोगों से तमाम तरह के वादे किए, खटाखट पैसे देने की बात कही, लेकिन कर्नाटक सरकार के खजाने में पैसे थे नहीं, इसलिए उन्होंने जनता पर बेवजह महंगाई का बोझ डाल दिया।
I'm a little amazed that they made certain promises prior to the elections. They said कि हम हर एक परिवार में सालाना एक महिला को we'll give her 1 lakh rupees. And then they suddenly realized that they had put their foot into their mouth or whatever the expression is. And they decided that one way to bolster your finances was to raise the price of petrol and diesel. After having done that, they are compounding their original mistake by a series of other lies. What are those lies? कि somebody else is responsible, we are not responsible. आपने एक्शन लिया है, आपको तो वो खटाखट, अ, अ, महंगाई खत्म करनी थी, वो खटाखट महंगाई बढ़ गई है। And now they are, uh, compounding their, uh, lies.
Karnataka सरकार को विकास के कामों के लिए पैसे की जरूरत अचानक महसूस नहीं हुई, खजाना पहले से खाली है। और सच्चाई ये कि सिद्धारमैया पेट्रोल डीजल पर टैक्स बढ़ाने का फैसला काफी पहले कर चुके थे। वो सिर्फ लोकसभा चुनाव खत्म होने का इंतजार कर रहे थे। चुनाव से पहले फैसला करते तो नुकसान हो जाता, इसे चुनाव खत्म होने के बाद किया। सिद्धारमैया ये बात माने या न माने, जनता सब जानती है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सुपर एट के अपने पहले मुकाबले के लिए टीम इंडिया अमेरिका से वेस्ट इंडीज पहुंच गई है। सुपर एट का पहला मुकाबला 20 जून को बारबाडोस में होगा, भारत और पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच। बारबाडोस में अफगानिस्तान के खिलाफ तैयारी कर रही टीम इंडिया ने आज समंदर के किनारे वॉलीबॉल खेला।
बीसीसीआई ने टीम इंडिया का जो वीडियो जारी किया है उसमें भारतीय क्रिकेट टीम रिलैक्स नजर आ रही है। प्लेयर्स का एक्साइटमेंट इसमें दिखाई दे रहा है। सुपर एट में चार चार टीमों के दो ग्रुप होंगे। इन दोनों ग्रुप में टॉप पर रहने वाली दो दो टीम्स को सेमीफाइनल में जगह मिलेगी। ग्रुप वन में इंडिया के अलावा बांग्लादेश, अफगानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया है। ग्रुप टू में वेस्ट इंडीज, इंग्लैंड, यूएसए और साउथ अफ्रीका है। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह कि इस वर्ल्ड कप में दूसरे देशों की टीमों में भी इंडियन ओरिजिन के प्लेयर्स अपना जलवा दिखा रहे हैं। सुपर एट के लिए क्वालिफाई करने वाली यूएसए की टीम में आठ खिलाड़ी इंडियन ओरिजिन के हैं। कनाडा की टीम में तीन, युगांडा में तीन और ओमान की टीम में एक इंडियन ओरिजिन का प्लेयर है। इनमें से कई तो ऐसे हैं जिन्होंने भारत में डोमेस्टिक क्रिकेट खेली है। अमेरिका को सुपर एट में पहुंचाने में इंडियन ओरिजिन के प्लेयर्स की परफॉर्मेंस का बड़ा रोल है। अमेरिका की टीम के कप्तान मोनांक पटेल गुजरात से हैं। पाकिस्तान के खिलाफ उनकी बैटिंग की वजह से अमेरिका ने मैच जीता। सौरभ नेत्रवलकर का पाकिस्तान के खिलाफ वो सुपर ओवर सबको याद रहेगा। स्पिनर स्पिनर केंजिगे और हरमीत सिंह की गेंदबाजी ने अमेरिका की जीत में बड़ा रोल प्ले किया। कनाडा की टीम के नवनीत धालीवाल ने वर्ल्ड कप के पहले ही मैच में अमेरिका के खिलाफ 36 गेंदों में हाफ सेंचुरी लगाकर इतिहास रच दिया था। अब अमेरिका की टीम सुपर एट में है। ऐसे में इंडियन ओरिजिन के इन खिलाड़ियों के लिए ये बड़ा मौका होगा कि वो अपने टैलेंट को शोकेस करें।